Hey English learners, welcome back to English class. आज की वीडियो में हम मैनी और much से रिलेटेड कंफ्यूजन को दूर करेंगे और इसके सही यूसेस को समझेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं मैनी और much के साथ। इसका यूज़ किसी ऑब्जेक्ट की लार्ज क्वांटिटी बताने के लिए किया जाता है और वो ऑब्जेक्ट आपका नाउन होना चाहिए। हिंदी में हम यूज़ करते हैं इसके लिए अनेक या बहुत, जो लार्ज क्वांटिटी को दिखाता है, यानी बहुत सारा। टू डिस्क्राइब लार्ज क्वांटिटीज़ हम much और मैनी का यूज़ करते हैं। अब कहाँ करेंगे ज़रा देखिए। मैनी बुक्स, मैनी बुक्स यानी कि बहुत सारी किताबें, मैनी गर्ल्स बहुत सारी लड़कियाँ, मैनी कार्स बहुत सारी कार्स। और उसी तरीके से आप much का यूज़ देखते हैं। much हम कैसे यूज़ करेंगे? much वाटर बहुत सारा पानी, much मनी बहुत सारा पैसा, much पेशेंस बहुत सारा सब्र। अब वही चीज़ यहाँ पर भी काम करेगी जो हमने फ्यू और लिटिल के साथ सीखी थी, क्योंकि बुक, गर्ल्स, कार्स इनको हम काउंट कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैनी लगा है, यानी मैनी काउंटेबल नाउन के साथ लगेगा। उसी तरीके से वाटर और मनी, पेशेंस, ये वो नाउन है जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते, जो अनकाउंटेबल नाउन कहे जाते हैं, इसलिए इनके साथ much का यूज़ हुआ है लार्ज क्वांटिटी बताने के लिए। मीनिंग सेम है मैनी और much का, बस काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन का ध्यान रखना है। तो ये पॉइंट भी आपका क्लियर हुआ। चलिए अब लेते हैं सेंटेंसेस, हम कैसे इन्हें यूज़ करेंगे। अब सेंटेंस ज़रा ध्यान से देखिए। I have much money, मेरे पास बहुत पैसा है। I have many plants, मेरे पास बहुत से पौधे हैं। ये दोनों ही सेंटेंस अफर्मेटिव सेंटेंसेस हैं, लेकिन मॉडर्न इंग्लिश कहती है कि अफर्मेटिव सेंटेंसेस में आप much और मैनी का यूज़ नहीं कीजिए, इसकी जगह आप यूज़ करिए a lot of, lots of या लोड्स ऑफ। इससे क्या होगा, आपका सेंटेंस अच्छा लगेगा सुनने में और ये झंझट भी ख़त्म हो जाता है कि हम इसे काउंटेबल के साथ लगाएं या अनकाउंटेबल के साथ, ये दोनों के साथ लगता है। देखिए ऊपर लिखे दोनों सेंटेंस ठीक है, उसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन उनकी जगह अगर आप यूज़ करते हैं I have lots of money और I have lots of plants, तो ये ज़्यादा अच्छे साउंड करेंगे। नेटिव स्पीकर इन्हें ज़्यादा अच्छा मानते हैं कि अफर्मेटिव में आप much मैनी की जगह a lot of, lots of या लॉट्स ऑफ यूज़ करें। तो फिर much और मैनी का यूज़ हम कहाँ करेंगे? इनका यूज़ सही माना जाता है इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में और नेगेटिव सेंटेंसेस में। एग्जाम्पल देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस का। How much money have you earned, तुमने कितना पैसा कमा लिया है। मनी अनकाउंटेबल नाउन है, इसे आप काउंट नहीं कर सकते, एक मनी दो मनी, इसलिए how much लगा है। Next, how many plants do you have in your balcony, तुम्हारी बैल्कनी में कितने प्लांट्स हैं। प्लांट्स को इजीली आप काउंट कर सकते हैं, तो how many use किया है। अब नेगेटिव सेंटेंस देखिए, I have not earned much money, मैंने ज़्यादा पैसा नहीं कमाया है।
I don't have many plants मेरे पास ज़्यादा पौधे नहीं हैं। तो नेगेटिव और इंट्रोगेटिव आपने देखा कैसे बनाया हमने। चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं। He has eaten many apples उसने बहुत सारे सेब खा लिए हैं। इस सेंटेंस को हम Advanced English में बनाएं तो he has eaten lots of apples. A lot of या लॉट्स ऑफ या लॉट्स ऑफ, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसका इंट्रोगेटिव सेंटेंस देखिए। How many apples has he eaten उसने कितने एप्पल्स खा लिए हैं। एप्पल है, काउंट कर सकते हैं, इसलिए how many use हुआ है। नेगेटिव देखिए, he hasn't eaten many apples उसने ज़्यादा एप्पल्स नहीं खाए हैं। चलिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। I need much milk for the recipe मुझे रेसिपी के लिए ज़्यादा मिल्क की ज़रूरत है। चलिए इसे एडवांस बनाते हैं। I need lots of milk for the recipe. Meaning में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, मीनिंग सेम रहेगा। इंट्रोगेटिव देखिए, how much milk do you need for the recipe recipe के लिए आपको कितने मिल्क की ज़रूरत है। Negative sentence, I don't need much milk for the recipe मुझे रेसिपी के लिए ज़्यादा मिल्क की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर सेंटेंस बिल्कुल सही है। अब ज़रा आगे देखिए, how many cups of milk do you need for the recipe. अब यहाँ पर मैंने how many cups use किया है, कप को आप काउंट कर सकते हैं तो इसलिए how many use हुआ है। इसी तरीके से हम बोल सकते हैं how many packets of sugar do you need. अगर हम बोल रहे हैं खाली शुगर तो how much sugar do you need, लेकिन हम बोल सकते हैं how many packets of sugar do you need, how many cubes of sugar do you need. तो आपको लॉजिक समझना है, जिन्हें आप काउंट कर सकते हैं आप MANY लगाएंगे और नहीं कर सकते तो MUCH. चलिए अब है आपका प्रैक्टिस टाइम। ये कुछ सेंटेंसेस हैं और आपको इनमें MANY या MUCH का यूज़ करके बताना है। ये थी छोटी सी वीडियो, अगर अच्छी लगी है तो आप लाइक कर सकते हैं, फ्रेंड्स के बीच शेयर कर सकते हैं, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।